बक्सी बांद उपर गामी सेतु के पास लेविल ट्रोसिंग बंद होने के उजए से जाम अगर ये उपर गामी सेतु कंप्लीट हो गया तो इसको खुलवाने का प्रयास होना चाहिए इससे की आने जाने वाला को आसानी हो उधर आगे वाला भी बंद होता हुआ, फाइनली लास्ट इसका मदब डारेक्ट प्रयागराज जंक्शन की तरफ से भी कोई ट्रेन आ रही है बाकी ट्रेन तो इधर से भी आ रही हो लगता है यह आपकी इस साइट से प्रयागराज संगम से फुलकी आने के लिए बापक जाते हैं हो गया है फुलकी आजकर का होट स्पोट फुलकी भंडार खान पान सेवा जैमा रतंगर वाली रतंगर मां की मूर्ती जहासी में जो सिप्री बजार को जाने वाला रास्ता है वहां चड़ाई के बास जहां पे कबीर दाज जी की एक प्रतिमा लगी हुई है नहीं रतंगर मां वाली मां की भी मूर्ती है कोई ट्रेन थ्रू पास वाली आ रही है ऐसा लगता है आज कल का होट स्पॉट एक और है अंडे का अंडे की दुकान जहां पे आपको उगला हुआ अंडा आमलेट मिलता है ट्रेन लगता है इसी साइड आ रही है यह ही सीधे जाती हुई प्रयाग्रा जंक्षन भी था हुआ जंक्षन है तो जाने वाली ट्रेन हो सकता है बंदेल खन भी हो सकती है और एक और यह प्रयाग्रा संगम की तर जाने अभी है तर्मिनेटिंग स्टेशन जो लखनों जॉन्पूर तर्मिनेट हो जाती है यहां पर देखने से पता नहीं लग सकता है कौन सी ट्रेन है कि सभी ट्रेन एकी तरह कि कंपार्टमेंट लेके चलती है पुराने ट्राइप के तो इसके तुरण बाद लेवल क्रॉसिंग खुल जाएगी स्लिपर काज भी लगा ऐसे एक दो तीम लॉंग डिस्टेंस ट्रेन इस का में चार स्लिपर एसी ट्रीटियर् सेकेंड ग्लास और ये अंतिम डिबा अधर की क्रॉसिंग संभाव तक फुल गई है नहीं अभी नहीं खुल जाएगी पहले अब ये खुल जाएगी पहले अपर गामी से तु चालू होना चाहिए अच्छा अब यो ट्रेन क्रॉस नहीं कर पाई है अब क्रॉस कर पाई हो सालू होने चाहां तक जाम लगगया पीछे तक याब खुलता हुआ अभी भी देखें, क्रॉसिंग क्रॉस नहीं कर पाई है गारी है, पास मिनट बाद तक देखें अभी भी वही जाम, इस समय क्योंकि सहर की तरफ से आने वारे लोग डारागंज की तरफ जाने आवे, और बाकी सहर की तरफ से दारागंज, दारागंज की तरफ से सहर की तरफ जाने वाले लोग, हो सकता है कि देर बाद फिर बंग में जाए, कोई दूसरी टेन आने के अप्षोड़ा फ्लो बंता हुआ, उधर आगे वाली क्रॉसिंग अभी अभी खुली है, अभी तब बंग की हो, फाइ